हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आलूओं का अपना अलग ही स्वाद होता है और इसे अलग अलग तरीक़ों से बनाया जाता है, लेकिन आज हम बनाएंगे जोधपुरी आलू, जिसका स्वाद बहुत ही अलग होता है और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। जोधपुरी आलू बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाएगा, फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच डालेंगे सौंफ। फिर इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्च और हरी मिर्च डाल देंगे। आधा चम्मच हींग डाल देंगे और मिला लेंगे इसे अच्छे से। तीन से चार करी पत्ता डाल देंगे। फिर इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल एक चम्मच और फिर इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। थोड़े बड़े साइज़ में काटेंगे इसको और फिर इसे मिला लेंगे। अब इसमें मसाले डालेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और फिर एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी। फिर डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक और मिला लेंगे इसे अच्छे से। दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे अच्छे से। आलू भूनने के बाद फिर इसमें डालेंगे हम एक चम्मच आमचूर पाउडर और एक चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो इसकी जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब मिला लेंगे इसे अच्छे से और भून लेंगे। ये देखिए, अब हमारे आलू बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अब इन्हें सर्व करेंगे। चटपटे और मसालेदार ये जोधपुरी आलू बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। कभी मेहमान आपके घर अचानक आ जाएं तो आप इसे बनाकर उन्हें खिलाएंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा और सब आपकी तारीफ़ करेंगे। इन्हें रोटी और पराठे के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगेंगे। इसमें पड़े मसालों का स्वाद बहुत ही अलग होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। जब आप इसे सर्व करें तो ऊपर से इसे गार्निश करें कसूरी मेथी या हरे धनिए से और थोड़े से इस पर तेल डाल दें ऊपर से। बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। चटपटे और मसालेदार ये आलू की रेसिपी आपने कभी ट्राई नहीं की है तो आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।